न सिर्फ आज भारतीय वायुसेना को 10 ऐसे लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर उन्होंने सौंपा, बल्कि आज उस हेलीकॉप्टर में उड़ान भी भरी। लगभग 15 मिनट तक हवा में उड़ान भरने के बाद वापस रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह का हेलीकॉप्टर अब लैंड कर चुका है। तमाम खूबियों से लैस यह हेलीकॉप्टर और बेहद हल्का लड़ाकू हेलीकॉप्टर माना जाता है। इसका वजन लगभग अट्ठावन किलोग्राम है। 330 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से उड़ सकता है और एक बार उड़ान भरने के बाद लगभग तीन घंटे तक यह हवा में उड़ सकता है और 1000 किलोमीटर का सफर तय कर सकता है। यह इसकी जो खूबियां हैं वो आपको बताएं, मिसाइल या दूसरे छोटे हथियार लेकर टेक ऑफ करने में सक्षम है और 21,000 फीट की ऊंचाई तक उड़ान भरने में कैपेबल। 70 एमएम के 12-12 रॉकेट के दो पॉड इसमें लगे हुए हैं और 20 एमएम की गन के साथ 110 डिग्री में किसी भी दिशा में घूमने में सक्षम ये लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर प्रचंड, जिसका नामकरण भी आज हुआ है। और जोधपुर में इस विशेष मौके पर रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह मौजूद थे। वापस उनका हेलीकॉप्टर लैंड कर चुका है और वो थोड़ी देर बाद इस हेलीकॉप्टर से उतर जाएंगे। इस आज के कार्यक्रम के जरिए उन्होंने न सिर्फ उड़ान भरी बल्कि इसके जरिए उन तमाम पायलट्स की वायुसेना का मनोबल भी बढ़ाया और खासकर हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, जिसने कड़ी मशक्कत के बाद इस लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर को बनाया और यह भारतीय वायुसेना की ताकत में एक बड़ा इजाफा करता हुआ नजर आ रहा है। पांच हेलीकॉप्टर्स जो थल सेना है उसको दिए गए हैं और इसके अलावा दस हेलीकॉप्टर्स भारतीय वायुसेना को, खासकर इसकी तैनाती उस इलाके में की जाएगी जो रेगिस्तानी इलाका बताया जाता है, पाकिस्तान की सीमा लगती है। और देखिए, उड़ान भरने के बाद देश के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह वापस लैंड कर चुके हैं पायलट की ड्रेस में और भारी सुरक्षा के बीच। और ये उड़ान कंप्लीट करने के बाद अब वापस वो जाते हुए और लगभग दो ढाई घंटे से जोधपुर के इस एयरबेस पे मौजूद है रक्षा मंत्री। और ना सिर्फ इस कार्यक्रम में उन्होंने शिरकत की बल्कि आज इस विशेष मौके पर उन्होंने इस प्रचंड हेलीकॉप्टर में उड़ान भी भरी और अपने पायलट जिसके साथ उन्होंने उड़ान भरी थी उसको धन्यवाद करते हुए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण तस्वीरें और प्रचंड एक बड़ी ताकत के रूप में आज भारतीय वायुसेना में शामिल हो गया। समीर।
बिल्कुल, और इसीलिए इसे आकाश का बाजीगर कहा जाता है। वायुसेना के लिए तो बड़ा मौका है ही, लेकिन साथ ही साथ डिफेंस सेक्टर में आत्मनिर्भर भारत की तरफ किस तरह से देश आगे बढ़ रहा है, इसकी भी मिसाल है ये तस्वीरें। और दुश्मन को चकमा देने में किस तरह से ये लाइट कॉम्बैट हेलीकॉप्टर्स कामयाब होते हैं, इसकी एक मिसाल ये कि ये दुश्मन के राडार को चकमा देने में सक्षम हैं। यानी दुश्मन का राडार भी इन हेलीकॉप्टर्स की मूवमेंट को पकड़ नहीं पाता। यह इसकी बहुत बड़ी खासियत है।
और इसके अलावा जो महत्वपूर्ण बात यह है कि मेक इन इंडिया यानी प्रधानमंत्री का जो सपना है आत्मनिर्भर भारत का, क्योंकि डिफेंस सेक्टर में भारत की डिपेंडेंसी जो है वो कई देशों पर है और उस डिपेंडेंसी को कम करने की कोशिश के तहत भी इस कदम को देखा जा रहा है।
और बिल्कुल।
और एचएएल जो कि लगभग 80 साल भारतीय पुरानी कंपनी है, उसके द्वारा यह बनाया गया है और आज देश को एक बड़ी सौगात।